एक छोटे से गाउ में रामू नाम का एक खिसान रहता था वो रोज खेत में जाता और तब जाके उसको और उसके वीवी को खाना मिलता था आजी सुनती वो मैं खेत में जा रहा हूँ मुझे शायद आज थोड़ी देर हो सकती है तुम खाना खाके सो जाना रामू अपना खाना लेता है और चल पड़ता है खेत की ओर तब ही उसकी नजर एक रोते वुए आदमी पर पड़ती है अरे ये कौन है और ये ऐसे क्यों रो रहा है चलो इसे पूछ भी लेता हूँ अरे भाई तुम कोन हो और क्यों रो रहे हो मुझे बताओ मैं तुमारे कुछ मदद कर सकता हूँ क्या अरे भाई मैं तीन दिन से काम धुन रहा हूँ पर मुझे कोई काम नहीं दे रहा है और मैंने तीन दिन से खाना भी नहीं खाया है अब मैं क्या करूँ इसलिए रोते हुए भैथा था रामू मन की मन में सोचता है कि अब मैं क्या करो इसको मेरा खाना दो या ना दो अगर मैंने मेरा खाना दे दिया तो मैं क्या खाऊंगा पर ठीक है बेचारा तीन दिन से भूका है एक दिन वो खा लेगा तो बेचारे की तबियट ठीक हो जाएगी और एक दिन तो मैं भी भू करे सकता हूँ ये लो भाई मेरा खाना तुम तीन दिन से भूखे हो तुम्हें बहुत भूख लगी होगी ये खाना खाके अपनी भूख मिटा लो नहीं भाई में ये खाना नहीं ले सकता ये तो तुम्हारा खाना है और तुम खेत में जा रहे हो तुम्हें भूख तो लगे खाने के लिए तुम ये खाना खालो ठीक है भाई तुम इतना के रहे हो तो मैं ये खाना खा लेता हूँ पर तूम भी भाई खेत में जाने के बाद कुछ न कुछ खा लेना रामू खेत की ओर निकलता है और सोचता है कि पहने ही बहुत देर हो चुकी है अब दिन बर कितना काम होता है क्या पता ऐसा ही कुछ दीन तक चलता है रामू सुभा निकलता है अपना खाना लेके और उस आदमी को रोते गोए देखता है और अपना खाना उस आदमी को दे देता है और खेत की ओर निकल पड़ता है एक दिन शाम को खेत से लोटते समय रामू देखता है कि मेरे खानी का जो थैला है वो वही पड़ा है अरे ये थैला तो यहीं पड़ा है और वो आजनी कहा गया लगता है खाना खाके थैली यहाँ छोड़ गया चलो कोई बात नहीं ये थैला उठाके मैं घर पे चला जाता हूँ खेट में रामू दिन भर काम करके बहुत ठखा हुआ रेता है तो वो अपना थेला लेता है और घर की रास्ते निकल पड़ता है क्यों जी प्या हुआ आज बहुत तेर हो गई घर को आने के लिए और खाना क्यों नहीं खाया थेला तो भरा का भरा ही लग रहा है आज खाना खाया के नहीं आपने हरे भागवान ऐसा नहीं है कुछ दिनों से एक बेचारा आदमी भूखा बैठा था एक जगा पर और उसे कुछ काम भी नहीं मिल रहा था तो वो बेचारा बहुत भूखा भी लग रहा था इसलिए मैं कुछ दिनों से मेरा खाना उसे दे रहा था और मैं खेत में जो मिला वो खालेता था, और आज भी दिया था उसे मेने मेरा खाना और शायद उसने खाना नहीं खाया, इसलिए ये थैला भरा हूआ लग रहा है, लाओ ये थैला इधर, मैं इसे खोलके देखती हूं, अरे इसमें तो बहुत सारा सोना है, ये कहां से लेकर आये आप, इसमें खाना नही पता भी नहीं भागवान सच में मुझे कुछ भी पता नहीं के इसमें क्या है और ये सोना मेरे थेले में कहां से आया शायद उस आदमी ने रखा होगा अब इतने सोने का हम क्या करेंगे कोई बात नहीं जी वो आदमी कोई और नहीं भगवान थे शायद जो आपकी परिक्ष ले रहे थे और आप उसमें सफ़ल हो गए इसलिए हमें ये सोना मिला है तो देखा दोस्तों अच्छे काम का हमेशा अच्छा ही फुल मिलता है तो आप लोग भी अच्छा काम करो और चाइनल को जल्दी से सब्सक्राइब कर लो एक केर बाइबाइब